नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग किसी भी matrix के एलिमेंट्स का minor और cofactor निकालना सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग टू क्रॉस टू matrix के एलिमेंट्स का minor और cofactor निकालेंगे। तो पहले एग्जाम्पल में हमें इस matrix के एलिमेंट्स का minor और cofactor निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग minor निकालेंगे, उसके बाद cofactor. तो टू के minor को निकालने के लिए टू जिस रो में है उसे हाइड कर देंगे और जिस कॉलम में है उसे हाइड कर देंगे, तो हमें क्या दिखेगा, सेवन। इसलिए minor ऑफ टू, जिसको हम लोग एम वन वन से डिनोट करेंगे, क्योंकि टू फर्स्ट रो में है और फर्स्ट कॉलम में है, इसलिए एम वन वन की वैल्यू हुई सेवन। उसी तरह थ्री का minor निकालने के लिए थ्री जिस रो में है और जिस कॉलम में है उसे हाइड कर देंगे, तो हमें क्या दिखेगा, फोर। इसलिए minor ऑफ थ्री यानी एम वन टू, क्योंकि थ्री फर्स्ट रो में है और सेकंड कॉलम में है, हुआ फोर। ठीक है, उसी तरह M two one, M two one मतलब फोर। ठीक है, तो फोर का minor निकालने के लिए हम लोग फोर जिस रो में है और जिस कॉलम में है उसे हाइड कर देंगे, तो हमें क्या दिखेगा, थ्री दिखेगा। इसलिए minor ऑफ फोर थ्री हुआ। ठीक उसी प्रकार हमें एम टू टू यानी सेवन का minor निकालना है, तो सेवन जिस रो में है और जिस कॉलम में है उसे हाइड कर देंगे तो हमें टू दिखेगा, इसलिए सेवन का minor टू हुआ। तो अब हम लोग इन सारे एलिमेंट्स का cofactor निकालेंगे। तो cofactor यानी सी आई जे, इसका फॉर्मूला होता है माइनस वन का power I plus J M I J, यानी cofactor minor पे डिपेंड करता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग टू का cofactor निकालेंगे। टू का cofactor यानी C one one, C one one का फॉर्मूला जाएगा माइनस वन का power one plus one M one one, तो माइनस वन का पावर ये क्या जाएगा, वन प्लस वन टू हो जाएगा, और माइनस वन का स्क्वायर क्या होगा, प्लस वन। ठीक है, मल्टीप्लाई बाय एम वन वन क्या है, सेवन है, इसलिए सी वन वन का वैल्यू क्या आएगा, सेवन आएगा। ठीक है, उसी प्रकार हम लोग सी वन टू यानी cofactor ऑफ थ्री, ये क्या जाएगा, माइनस वन का power one plus two M one two. ठीक है, माइनस वन का पावर वन प्लस टू क्या होगा, थ्री हो जाएगा। ठीक है, और माइनस वन का पावर थ्री क्या होगा, माइनस वन होगा, multiply by M one two, M one two का वैल्यू क्या है, फोर है, यहाँ पे फोर लिखेंगे। ठीक है, four multiply by minus one कितना होगा, माइनस फोर। सिमिलरली इसी तरह हम लोग सी टू वन भी निकालेंगे, ठीक है, जाएगा माइनस वन का power Two plus one M two one, इसे सॉल्व करेंगे तो आपका आएगा माइनस थ्री, ठीक है। उसी तरह सी टू टू यानी cofactor ऑफ सेवन, इसका फॉर्मूला माइनस वन का power two plus two M two two, इसे सॉल्व करेंगे तो आएगा आपका प्लस टू। इसका मतलब इस matrix के minors हैं सेवन फोर थ्री टू और cofactors हैं seven minus four minus three two. अब हम लोग थ्री क्रॉस थ्री matrix के एलिमेंट्स का minor और cofactor निकालेंगे। तो सेकंड एग्जाम्पल में हम लोगों को इस matrix के एलिमेंट का minor और cofactor निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग वन का minor निकालेंगे। तो वन का minor यानी एम वन वन। तो एम वन वन की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम लोग वन जिस रो में है और जिस कॉलम में है उसे हाइड कर देंगे। तो हम लोग को क्या दिखेगा, टू वन थ्री टू, और इसे determinant के फॉर्म में हम लोग लिख लेंगे टू वन थ्री टू। इस determinant को सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, वन आएगा। उसी तरह टू का minor निकालने के लिए हम लोग टू जिस रो में है और जिस कॉलम में है उसे हाइड कर देंगे। तो क्या दिखेगा हम लोगों को, थ्री वन वन टू, यानी M one two is equal to हो जाएगा determinant of three one one two. इसे सॉल्व करेंगे तो आएगा फाइव, ठीक है। फिर M one three, M one three मतलब minor ऑफ थ्री, ठीक है। थ्री का minor निकालने के लिए फिर से थ्री जिस रो में है और जिस कॉलम में है उसे हाइड कर देंगे तो क्या दिखेगा, थ्री टू वन थ्री। इसे determinant फॉर्म में लिख के सॉल्व करेंगे तो हम लोग का आएगा सेवन। तो अब हम लोग इस थ्री का minor निकालेंगे। तो ये three second row first column में है, तो थ्री जिस रो में है और जिस कॉलम में है उसे हाइड कर देंगे तो क्या दिखेगा, टू थ्री थ्री टू। इसे determinant के फॉर्म में लिख लेंगे टू थ्री थ्री टू, और इस determinant को हम लोग सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, माइनस फाइव। अब हम लोग इस टू का minor निकालेंगे। तो ये two second row second column में है, ठीक है। तो टू जिस रो में है और जिस कॉलम में है उसे हाइड कर देंगे तो क्या दिखेगा, one three one two, one three one two. इसे determinant के फॉर्म में लिख के सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, माइनस वन, ठीक है। अब हम लोग इस वन का minor निकालेंगे। तो ये one second row third column में है, ये वन जिस रो में है और जिस कॉलम में है उसे हाइड कर दें तो हमें क्या दिखेगा, वन टू वन थ्री। इसे determinant के फॉर्म में लिख लेंगे वन टू वन, ठीक है। और इस determinant को सॉल्व करें तो क्या आएगा, फिर से वन ही आएगा, ठीक है। अब हम लोग इस वन का minor निकालेंगे। तो ये one third row first column में है, ठीक है।
तो वन जिस रो में है और जिस कॉलम में है उसे हाइड कर दें तो क्या दिखेगा? टू थ्री टू वन। इसे determinant फॉर्म में लिख के फिर से हम लोग सॉल्व कर लेंगे। तो क्या आएगा? माइनस फोर आएगा। अब हम लोग इस थ्री का minor निकालेंगे। तो ये three third row second column में है, तो फिर से वही थ्री जिस रो में है और जिस कॉलम में है उसे हाइड कर दें तो क्या दिखेगा हमें? वन थ्री थ्री वन। इसे determinant के फॉर्म में लिख लेंगे वन थ्री थ्री वन, ठीक है। और इस determinant को सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा? माइनस एट। अब हम लोग लास्ट एलिमेंट टू का minor निकालेंगे। तो two third row third column में है और थर्ड रो और थर्ड कॉलम को हम लोग हाइड कर लेंगे तो क्या दिखेगा? वन टू थ्री टू। इसे determinant के फॉर्म में लिख लेंगे वन टू थ्री टू, ठीक है। इसे सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा? फिर से माइनस फोर ही आएगा। अब हम लोग इस matrix के सारे एलिमेंट्स का cofactor निकालेंगे। तो हम लोग cofactor का फॉर्मूला जानते ही हैं, सी आई जे इक्वल होता है minus one to the power I plus J M of I J, ठीक है। तो यानी सी वन वन का फॉर्मूला होगा minus one to the power one plus one M one one, ठीक है। तो माइनस वन का पावर वन प्लस वन क्या हो जाएगा? माइनस वन का पावर टू हो जाएगा, और माइनस वन का पावर टू मतलब प्लस वन, ठीक है। ये plus one multiply by M one one, M one one क्या है आपका? वन है, इसलिए एम वन वन की जगह हम लोग क्या रख देंगे? वन रख देंगे। और plus one multiply by one कितना आएगा? वन ही आएगा, इसलिए सी वन वन का वैल्यू वन हुआ। इसका मतलब वन का cofactor वन हुआ, ठीक है। उसी तरह हम लोग सी वन टू निकालेंगे, तो फिर से वही माइनस वन का power one plus two M of one two, तो माइनस वन का पावर क्या हो जाएगा? थ्री हो जाएगा, ठीक है। एम वन टू का वैल्यू क्या है? फाइव है, मल्टीप्लाई बाय फाइव, ठीक है। माइनस वन का पावर थ्री क्या होगा? माइनस वन होगा, ठीक है। और माइनस वन फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? माइनस फाइव आएगा, ठीक है। इसी तरह सी वन थ्री का वैल्यू आपका आएगा सेवन ही आएगा, ठीक है। सी टू वन का वैल्यू आपका आएगा प्लस फाइव। उसी तरह सी टू टू का वैल्यू आएगा आपका माइनस वन, फिर सी टू थ्री का वैल्यू आएगा minus one, C three one का वैल्यू आएगा आपका minus four, C three two का वैल्यू आएगा एट, फिर सी थ्री थ्री का वैल्यू आएगा माइनस फोर, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।